अल्लाह बताओ भाई, इतने लोग हम लोग बैठे हुए हैं, कौन है आज जो अपने बच्चे को उठाकर खड़ा कर देता है namaz के लिए? अस्सी फीसद लोग तो बोलते ही नहीं, और उसमें उस अस्सी में से जो है पचास फीसद साठ फीसद खुद ही नहीं उठते, दस बीस फीसद उठते हैं तो बच्चों को उठाते ही नहीं। दो चार पाँच फीसद लोग होंगे जिनकी हिम्मत इतनी हो जाती है कि उठ जाते हुए बोलते चले चलो चलो namaz में, बस। किसी की ये जुरात नहीं है कि वो घर में ऐलान कर दे कि इस छत के नीचे रहना है तो namaz पढ़नी है। इस घर में चाहे वो मर्द हो चाहे औरत हो, यानी बेटा हो बेटी हो बहू हो, हर किसी को घर में ऐलान कर दे घर का सरपरस्त कि घर में रहना है तो namaz का एहतमाम करना पड़ेगा। namaz आप नहीं पढ़ सकिएगा तो कहीं अपना निज़ाम और बना लीजिएगा। namaz की अगली सफ में आप हमसे मिलिएगा, वो अपने बेटे से कहे, वरना मैं पूरी तिजारत फला को दे दूंगा, वरना मैं अपनी तिजारत से तुम्हें बेदखल कर दूंगा। आप देखो तो फिर बच्चा नमाजी होता है या नहीं होता है, बेटी नमाजी होती है या नहीं होती है, बहू आपकी तिलावत करने वाली बनती है या नहीं बनती है। हाँ, अपने ऊपर थोड़ा सा, अपने ऊपर थोड़ा से काबू रखना पड़ेगा। मोहब्बत वाला जो आपका निज़ाम उछल उछल के बाहर आता रहता है उसे थोड़ा दबा के रखिएगा और सीधे कह दीजिएगा। अल्लाह ताला ने कुरान फरमाया वअमुर अहलका बिस्सलाह, namaz का हुक्म करो। हुक्म।